राम राम। कुछ एक ज्योतिष के विद्वानों के मुख से आपने सुना होगा कि आपकी Kundli में कुछ ऐसा योग है कि आपको मंदिर नहीं जाना चाहिए। इसके पीछे क्या सच्चाई है और क्या योग होता है? क्या उन व्यक्तियों को सच में मंदिर नहीं जाना चाहिए या मंदिर जाने के पीछे कोई एक ऐसा रहस्य भी है कि अगर वो योग आपकी Kundli में है भी तो भी आप मंदिर जाएं और आपको कोई दुष्प्रभाव ना मिले? आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। देखिए, जब भी पत्रिका के अष्टम भाव में और बारहवें भाव में दो शत्रु ग्रह होते हैं जो आपस में शत्रुता रखते हैं, जैसे यहां पर राहु है, यहां पर शुक्र है, यहां पर राहु भी हो सकता है और यहां पर मान लीजिए सूर्य भी हो सकता है, ठीक है ना। तो सूर्य ग्रह भी हम यहां पर ले सकते हैं, यानी कि सूर्य हो, ये दोनों आपस में शत्रु हो गए। तो Lalkitab ये कहती है जब आठ और बारह में, ये खाना नंबर आठ है, ये बारह है, इसमें दो शत्रु ग्रह आपस में हो तो व्यक्ति अगर मंदिर जाए तो उसे काफी नुकसान हो सकते हैं। नुकसान उसको भी हो सकते हैं, उसके रिश्तेदार को भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर व्यक्ति को फिर मंदिर जाने से रोका जाता है। क्यों? क्योंकि ये भाव मृत्यु का है, ये भाव हानि का है, ये भाव है मंदिर का, यानी कि यहां पर मंदिर माना जाता है, ठीक है। तो व्यक्ति जब यहां पर आना जाना शुरू हो जाता है तो ये ग्रह आपस में मिलकर इस भाव की हानि करते हैं या व्यक्ति को नुकसान पहुंचाते हैं, धन के नुकसान फाइनेंशियल तौर पर, या उसके किसी खास रिश्तेदार को तकलीफ देना शुरू कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति को बोला जाता है कि जब दो शत्रु ग्रह यहां पर हो तो मंदिर ना जाएं। तो ये शत्रु ग्रह देखो, यहां पर बुध भी हो सकता है, मंगल भी हो सकता है, शुक्र राहु का मैंने उदाहरण आपको दे ही दिया। तो यहां पर मंगल भी हो सकते हैं, यहां पर राहु भी हो सकते हैं, तो यहां बुध है तो यहां केतु भी हो सकते हैं। तो ऐसे अलग अलग कॉम्बिनेशन बन जाते हैं शत्रु ग्रह के, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में अब किया क्या जाए? कई बार क्या होता है, कई व्यक्तियों की अपने इष्ट के साथ बहुत ज्यादा आस्था जुड़ी होती है या फिर एक लगाव होता है, तो चाहकर भी व्यक्ति अपने आप को रोक नहीं पाता मंदिर जाने से। तो यहां पर Lalkitab में इस योग में मनाही तो की गई है, लेकिन मंदिर जाना तब तक आपको कभी दोषपूर्ण नहीं माना जा सकता जब तक आप किसी मूर्ति को स्पर्श ना करें। भारत के जितने भी पुरातन मंदिर हैं, हमारे भारतवर्ष में कई जगह ऐसी हैं जहां पर पुरातन मंदिर है, वहां पर गर्भगृह में किसी को जाने की आज्ञा नहीं मिलती, मूर्ति को स्पर्श करने की आज्ञा नहीं मिलती। और यहां तक कि कई हालात ऐसे भी देखे जाते हैं कि जो पुजारी होते हैं वो भी बड़े नियम से मूर्ति को हाथ लगाते हैं।
तो Lalkitab ये कहती है कि आपका मंदिर जाकर आने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर आप मंदिर जाते हैं, ये योग है आपकी Kundli में, या बृहस्पति मान लीजिए खाना नंबर दस में ही है, ठीक है ना, यहां पर अच्छा नहीं माना जाता, तो व्यक्ति को मंदिर जाने से मना किया जाता है। तो मंदिर जाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन मूर्ति स्पर्श अगर आप करेंगे ना तो ये योग एक्टिवेट होके आपको नुकसान पहुंचाएंगे। तो Lalkitab के दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्ति मंदिर चाहे चला जाए इस योग में, ठीक है, लेकिन मूर्ति को स्पर्श ना करे, ये ध्यान रखें, ठीक है। माथा टेक के इष्ट के आगे आ जाए। कई लोग क्या करते हैं कि कई मंदिरों के अंदर जब हम प्रवेश करते हैं तो मंदिर के द्वार पर कई बार गणपति जी की प्रतिमा लगी होती है, कई बार भैरव महाराज की लगी होती है, कई बार हनुमान जी की लगी होती है। तो अलग-अलग देवताओं की मूर्तियां कई बार मंदिरों के प्रवेश द्वार में लगी हुई देखी गई हैं। तो आप में वो पवित्रता नहीं है, आप भगवान को छू सकें, क्योंकि हम संसारिक लोग हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती कर देते हैं, और जो ईश्वरीय शक्ति होती है वो पवित्र होती है, वह दोष से रहित होती है। तो जब हमारे दोषपूर्ण हाथ उस ऊर्जा के साथ संपर्क करते हैं, उस मूर्ति को छूते हैं, तो हमें बैकफायर होता है। तो प्रवेश द्वार पर मंदिर की, क्योंकि बाउंड्री पर है वो, वहां पर भी मूर्ति कभी स्पर्श करने की कोशिश ना करें। अपने इष्ट को माथा टेक कर कोई भी व्यक्ति आ सकता है। देखिए, बृहस्पति खाना नंबर दस वाले को बोलते हैं मंदिर जाना छोड़ दो, ज्यादा पूजा पाठ करना छोड़ दो, हल्का हल्का सप्ताह में एक बार थोड़ा सा पूजा पाठ करना जरूरी होता है, बिल्कुल नहीं छोड़ा जा सकता, ठीक है। हाँ, यहां पर अगर व्यक्ति मंदिर ही नहीं जाएगा तो ये घर भी एक्टिव नहीं होगा, है ना। तो नहीं तो यहां पर इसके मित्र की चीजें यहां पर पहुंचाई जाती हैं। तो मंदिर कभी-कभी जा सकता है, लेकिन ज्यादा नहीं, बृहस्पति दस वाला। और बस ये याद रखें कि मूर्ति स्पर्श ना करें। और कुछ विशेष परिस्थितियों में हवन यज्ञ मना किए जाते हैं व्यक्ति को, वो कराने से भी नुकसान हो जाता है। जैसे कि राहु यहां पर है, सूर्य यहां पर है, या राहु यहां पर है, सूर्य यहां पर है, तो ऐसी कुछ स्थितियां होती हैं जब हम अग्नि प्रज्वलित करते हैं तो वो भी हमें बैकफायर कर जाती है। तो माथा टेक के आ जाएं। हवन करवाने से कई बार कई लोगों को अपना योग चेक करवा के ही मंदिर में हवन करवाना चाहिए। और मंदिर में वैसे माथा टेक के आने में कोई बुराई नहीं है Lalkitab के दृष्टिकोण के अनुसार। तो जो बातें आपने आज तक सुनी है कि हमें मंदिर नहीं जाना, हमें पंडित जी ने मना कर दिया है, एस्ट्रोलॉजर ने मना किया है, तो ऐसा कुछ नहीं है। बस मूर्ति को स्पर्श ना करिएगा। कई लोग अपने नज़दीकी मंदिर में जाते हैं, भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाते हैं, तो हाथ से उन्हें सम, स्पर्श करते हैं, तो ये चीजें उचित नहीं है। ये काम पुजारी का है, उनको ही करने दें। आप अपनी तरफ से मूर्ति को स्पर्श करने की ना कोशिश करें, क्योंकि अगर आप में कुछ भी अवगुण हुए तो वो शक्ति आपको बैकफायर करेगी। चाहे फिर हम इस योग का नाम दे दें कि 8 और 12 में शत्रु ग्रह हो तो व्यक्ति को मंदिर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। मैं कुछ ऐसे व्यक्तियों को जानता हूं जिनके यहां पर शत्रु ग्रह हैं, मेरे पास एग्जाम्पल Kundli है उनकी। जितनी देर तक वो व्यक्ति मंदिर नहीं गए उनकी किस्मत नहीं चली। मैं Lalkitab के सिद्धांत के खिलाफ नहीं बोल रहा हूं, उनकी किस्मत चली नहीं उतनी देर तक, ठीक है ना। लेकिन जैसे ही वो मंदिर जाना शुरू करते हैं उनकी परेशानियां भी दूर हो गई और किस्मत भी चल पड़ी। बस एक खास बात यह है, उन व्यक्तियों ने कभी भी मूर्ति को स्पर्श नहीं किया। मैं जानता हूं वो एस्ट्रोलॉजर हैं, एक दो उसमें एस्ट्रोलॉजर हैं और एक दो सामान्य व्यक्ति हैं, उन्होंने मूर्ति स्पर्श नहीं की। मंदिर रोज जाते हैं या कोई ऐसे भी है सप्ताह में एक बार जाते हैं या जाते ही रहते हैं, तो उनके जीवन में सुख समृद्धि आई। और कुछ व्यक्ति ऐसे हैं उनकी कुंडलियों में यहां पर राहु है, यहां पर बृहस्पति देव है बारहवें भाव में, वह मंदिर गए, उनको काफी नुकसान हो गए, ठीक है ना। वो गलती क्या कर गए, एक तो नॉनवेज खाते थे, दूसरा उन्होंने मूर्ति को स्पर्श करने की आदत नहीं छोड़ी। तो ये विभिन्न विभिन्न परिस्थितियां हैं। अगर तो आपको मेरी बात समझ आ गई तो ठीक है, नहीं तो किसी विद्वान से जान ले। मोटे तौर पर मूर्ति स्पर्श ना करें, मंदिर जाने में कोई बुराई नहीं है। ऐसी आशा करता हूं ये वीडियो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।